आज हम जो गत्यात्मक कार्य या डायनेमिक जो फ़ंक्शन है, उनकी बात करते हैं। तो हमने देखा कि जो इसके मुख्य कार्य हैं नियोजन है, संगठन है, निर्देशन है, नियुक्तिकरण है और आपकी कंट्रोलिंग है। ये तो अनिवार्य कार्य हैं ही। और लघु व्यवसाय प्रबंध में कई गत्यात्मक या संयोगिक कार्य प्रकृति के कार्य भी करने होते हैं। गत्यात्मक कार्यों का आशय ऐसे लघु व्यवसायिक या फर्म द्वारा किए जाने वाले उन कार्यों से हैं जिन्हें परिस्थिति के अनुसार परिवर्तन करना होता है। जैसा देश वैसा भेष की अगर हम बात करें, ताकि वह न केवल प्रतिस्पर्धा में टिक सके, अपितु अपने ग्राहकों को उत्पादों, सेवाओं से संतुष्ट कर सके। इसका कारण यह है कि कार्य वातावरण से संबंधित होते हैं एवं जो प्रबंधकीय प्रक्रिया भी सदैव परिस्थितियाँ टिक होती है तथा अर्थात परिस्थितियों एवं वातावरण के अनुसार प्रबंध की जो तकनीकी हैं, जो विधियाँ हैं, मेथड्स है या सिद्धांत जो प्रिंसिपल है, उनमें परिवर्तन करना आवश्यक हो जाता है। तो नंबर एक है अपने ग्राहकों को जानना और व्यवस्था करने वाली बात है, नोइंग एंड अरेंजिंग your जो कस्टमर है उनकी अगर बात करें तो लघु व्यवसाय प्रबंध के गत्यात्मक कार्य में सदैव जो सर्वप्रथम जो है कार्य जो व्यवसाय उद्यमी द्वारा अपने ग्राहकों को जानने के पश्चात उनके अनुसार व्यवस्था करना है। यहाँ लघु स्तरीय उद्योगों के लिए जो समझने वाला बिंदु है यह है कि ग्राहक अपने लिखित में भुगतान करने वाला चेक है तथा इस बात पर प्रकाश डालता है कि जो विपणन योजनाएँ क्या है और यही बात ग्राहक को संतुष्ट करने वाली होती है या नहीं है। यानी जो दिखता है वही जो बिकता है वाली बात है कि बात करें कि मार्केटिंग के थ्रू ही जो है उपभोक्ता को वस्तु के बारे में अवगत कराया जाता है और उसे जानने के बाद उसे वह व्यक्ति खरीदने के लिए प्रेरित होता है या मोटिवेशन, मोटिवेट होता है। बात करें तो इसमें व्यवसाय में जो बाजार उपभोक्ताओं को असंतुष्ट इच्छाओं एवं आवश्यकताओं का जानना, यानी जो ग्राहक को क्या पसंद नहीं है, इसके पश्चात आपकी उन आवश्यकताओं को पूरा करना होता है, किंतु उचित कीमतों पर वस्तुएँ और सेवाएँ प्रदान करना आवश्यक है। ये बात याद रखने वाली बात यह है कि केवल ग्राहकों को पाना ही पर्याप्त नहीं है, अभी तो उन्हें बनाए रखने भी आवश्यक है, क्योंकि काठ की हांडी एक बार चढ़ती है, बार बार नहीं। आप किसी को एक बार धोखा दे सकते हैं, बार बार नहीं दे सकते। तो केवल ग्राहकों को पाना ही पर्याप्त नहीं, अपितु तो उन्हें बनाए रखना भी आवश्यक है। इसके परिणाम स्वरूप अगर हम बात करें तो लघु व्यवसाय न केवल बढ़ेगा, अपितु यह जानने की योग्यता बढ़ेगी कि उसके, उनके जो ग्राहक जो है उपभोक्ता वर्तमान में जो है बाजार का राजा है, ग्राहक सर्वश्रेष्ठ है, अतः उनको शीघ्र बदलनी आवश्यकता, बदली आवश्यकताओं की पूर्ति की जाए। यानी जो अप्रचलन की स्थिति हो जाए या मार्केट में तो उनको फटाफट जो उनकी आवश्यकताएँ हैं, जो ग्राहक की जो इच्छाएँ हैं, उनकी पूर्ति के लिए प्रयत्न किए जाने चाहिए कि उपभोक्ता क्या चाहता है। विपणन, दूसरी जो बात करें कि विपणन जो है मार्केटिंग की बात करें तो लघु व्यवसाय का प्रबंध एक ऐसा कार्य है जिसके अंतर्गत सभी कार्य एवं क्रियाएँ सम्मिलित है, जिसके द्वारा मानवीय आवश्यकताओं को ज्ञात किया जाता है और उन्हें संतुष्टि करने के लिए उत्पादन का जो नियोजन है, उनकी कीमत निर्धारण है, संवर्धन है, वितरण किया जाता है। तो इस बार विपणन की जो परिभाषा में क्विटर बुरेल ने कहा है कि विपणन लक्ष्य बाजार की आवश्यकताओं और इच्छाओं की पूर्ति के लिए उत्पादन और सेवाओं को यथा समय उपलब्ध करना, कराना या कीमत निर्धारण या उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है या प्रमोशन वाली जो स्कीम्स है या सेल्स के बाद जो विक्रय उपरांत तक की जो सेवाएँ उनको शामिल करते हैं या उनकी उचित व्यवस्था करना है। इस प्रकार अगर हम बात करें तो लघु व्यवसाय के स्वामियों द्वारा सरलतापूर्वक जो मुद्रा व्यय नहीं किया जा जा सकती, इसके लिए उन्हें आश्वस्त होना चाहिए कि विपणन पर उक्त जो पैसा है व्यय किया जाए तो उसका उपयोग प्रभावी लोग लगे, अन्यथा नहीं। उन्हें विपणन संबंधी जो निम्नलिखित सम्मिलित करना आवश्यक है। विक्रय छलों को जानना, जो ट्रिक्स हैं, जो नोइंग, जो सेलिंग जो ट्रिक्स है, विक्रय कोई सहज कार्य नहीं है। आज उपभोक्ता की जेब से पैसा निकालना बड़ा टेढ़ा काम है, क्योंकि इस प्रतिस्पर्धी युग में आपकी वस्तु में अगर क्वालिटी, किस्म और उसका बढ़िया अगर है तो ही उपभोक्ता उस वस्तु को क्रय करने के लिए तैयार होगा, अन्यथा वो उस दूसरी जो उसकी वस्तुएँ हैं उनकी तरफ वह चला जाएगा। इसलिए लघु व्यवसाय उद्यमी कुछ मुख्य जो छलें जानना आवश्यक है। इसे विज्ञापन बजट का उपयोग करते समय लघु व्यवसाय को समाचार पत्र पत्र विज्ञापन से अधिक से लाभ हो सकता है। वनस्पति जो वनस्पति पत्र पत्रिकाओं के विज्ञापन से, यानी किसमें जो उसको विज्ञापन करना है उसका ध्यान रखना आवश्यक है। विपणन प्रतिस्पर्धा पर ध्यान देने वाली बात है तो ये बिल्कुल सत्य है कि लघु व्यवसाय अपनी सफलता के लिए समाज की जो वास्तविक आवश्यकताओं को पूरा करने की गारंटी नहीं दे सकता। इसका कारण यह है कि उन्हें स्वयं को ये पता नहीं होता कि कब कौन सा प्रतिस्पर्धी बाजार में आ जाए और मेरे से अच्छा उत्पाद ले आए। इसलिए लघु व्यवसाय को विपणन प्रतिस्पर्धा हमेशा ही नज़र रखनी चाहिए। अपने उत्पाद की सफलता की जानकारी रखना आवश्यक है कि मार्केट में कितना जो ब्रांड हमारा जो उत्पाद है वो चल रहा है कि नहीं, और कितना विपणन के इस पटल में लघु व्यवसाय उद्यमी को अपने उत्पाद की जो सफलता की जानकारी रखनी आवश्यक है। इसका अभिप्राय यह है कि उसे वास्तव में यह जानना चाहिए कि उसका उत्पाद रेखा चक्र जो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल है कहाँ है, और उत्पादन जीवन चक्र की छह अवस्थाएँ जो उत्पादन विकास है, प्रेजेंटेशन है, जो प्रस्तुतिकरण है, जो उसका डेवलपमेंट है बाजार का, मार्केटिंग का, या बाजार परिपक्व अवस्था है, या बाजार की जो संतुष्टि है या संतृप्ति या, या बाजार का जो पतन है यानी गिरावट के आधार पर तो नहीं है आदि को स्वयं उत्पाद एवं बाजार किस अवस्था में है, यह बाजार की जो परिपक्वता की स्थिति में है तो विक्रय एवं लाभ दोनों में वृद्धि होगी। कीमत निर्धारण की अगर हम बात करें, जो सेलिंग सेलिंग जो प्राइस की अगर बात करें तो लघु व्यवसाय का जो विपणन के क्षेत्र में कीमत निर्धारण भी एक महत्वपूर्ण पहलू है। इसलिए आपकी प्रतिस्पर्धी का विश्लेषण, लाभ मार्जिन, जो आवश्यकताओं आदि को आवश्यक बदलाव बदलता है, अतः विशेष कीमत निर्धारण पद्धतियों का उपयोग किया जाना चाहिए। मुंह बंद विज्ञापन <clears throat> मुंह बंद विज्ञापन किसी भी लघु व्यवसाय के विकास के लिए आवश्यक है। सामान्यतः माना जाता है कि प्रत्येक नए ग्राहक के साथ कम से कम पाँच छः मित्र होते हैं अथवा एक दूसरे के कार्यों को <clears throat> बातों से प्रभावित होते हैं। अतः प्रत्येक नए ग्राहक उन मित्रों को संतुष्टि को याद रखते हुए ग्राहक बनाता है, क्योंकि वह उन पर विश्वास करता है। लेकिन यह प्रक्रिया उस समय तक चलती रहती है जब तक आपके उत्पाद और सेवा से संतुष्टि नहीं हो जाती। यानी अगर किसी एक व्यक्ति को हमने कोई वस्तु बेची या उत्पादन किया, उसका वितरण और विक्रय किया, तो उससे अगर एक ग्राहक संतुष्ट होता है तो कम से कम पाँच छः व्यक्ति उसको, उसकी, वो उसको लोगों को बात अवश्य बताता है और लोग उसके प्रति आकर्षण होंगे। किंतु इस प्रक्रिया में विपरीत होने के दशा में बुरा प्रभाव भी पड़ता है और न केवल नया ग्राहक अपितु जो उसके मित्र हैं या उसके जो दोस्त हैं या यूँ कहें उत्पाद या सेवा को छोड़ देता है। यानी हम यूँ कहें अगर अच्छा रिजल्ट नहीं है तो ये मान के चलो कि वो तो जाएगा जाएगा ही, साथ में जो उसके मित्र जो तो यार दोस्त और उसके रिश्तेदार हैं वो भी उस वस्तु को लेने से मना कर देंगे, उसका ब्रांड। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में प्रवेश की अगर बात करें तो आज के युग में लघु व्यवसायों के लिए विश्व विपणन का मार्ग काफ़ी खुल चुका है। इसलिए बहुत से लघु व्यवसाय अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी प्रवेश करना चाहते हैं क्योंकि उन्हें अनेक लाभ होते हैं। जैसे विदेशी क्रेता व्यक्ति के साथ व्यवहार करना अधिक पसंद करते हैं। लघु कंपनियां अधिक तेज गति से कार्य करती है। लघु कंपनियों में जो विभिन्न और विस्तृत आपूर्ति कर सकती है। लघु कंपनियां अधिक व्यक्तिगत सेवाएं प्रदान कर सकती है। लघु कंपनियां ग्राहक पर अधिक ध्यान दे सकती है। यानी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी प्रवेश की बात है। आगे बात करें तीसरा, कर्मचारियों की जो व्यवस्था करने की बात है, जो एम्प्लॉय है उनकी, एक लघु व्यवसायी का जैसे जैसे व्यवसाय बढ़ता है वैसे वैसे उद्यमी के लिए प्रत्येक कार्य को देखना असंभव हो जाता है। तो उसके लिए उसे व्यक्तियों, कर्मचारियों की आवश्यकता होती है, उन्हें कार्य पर रखना है, प्रशिक्षण दे रहा है, उन्हें मोटिवेट करना है, लंबे समय तक बनाए रखना कठिन है, क्योंकि अगर हम जो सैलरी दे रहे हैं उससे अगर संतुष्ट नहीं है तो वो दूसरी उस कंपनी में उसे या दूसरी किसी भी उत्पादन फैक्ट्री में किसी में भी व्यक्ति चला जाता है, पलायन कर जाते हैं। तो इसके अलावा ये भी आसान नहीं होता है कि अच्छा और योग्य व्यक्ति मिल जाए, उसे काम कम परिश्रम या मजदूरी पर रखें, फिर भी बाजार में जो श्रेष्ठ व्यक्ति मिल जाए उसे रखना, उसे कार्य लेना व्यवसाय का एक कार्य है। बाह्य वातावरण के साथ व्यवहार करने की बात है, डीलिंग विथ जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की बात करें तो वातावरण का जो अर्थ है बाह्य घटक जो शक्तियां या परिस्थितियों से है जिनका व्यवसाय पर प्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है। वातावरण दो प्रकार के होते हैं, आंतरिक वातावरण और बाह्य वातावरण। वातावरण से भी व्यष्टि और समष्टि दोनों प्रकार के होते हैं। समष्टि वातावरण काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि एक लघु व्यवसाय उद्यमी को बाह्य वातावरण के साथ व्यवहार करना होता है। उसे व्यवहार करते समय जो निम्नलिखित जो जो मुद्दे विचार करने चाहिए, तो वैधानिक एवं पेशेवर जो सहायता है उसकी बात है, यानी लीगल और प्रोफेशनल जो हेल्प की बात करें तो व्यावसायिक गतिविधियों का संचालन और नियंत्रण करने के लिए समय समय पर अनेक अधिनियम होते हैं, जैसे क्रय विक्रय, मजदूरी, आवश्यक वस्तु, उपभोक्ताओं के हितों की संरक्षण, रक्षा एवं वस्तुओं का माप तोल आदि। लघु व्यवसाय के जो स्वामियों को इन अधिनियमों की जानकारी होनी आवश्यकता है। इसके लिए विशेषकर वैधानिक जो जो लीगल टैक्सेज है या लेखा सलाह, लेखांकन सलाह हेतु प्रोफेशनल वकीलों के बारे में जानकारी या जो अकाउंट्स जो लेखे रखते हैं उनकी जानकारी उसे आवश्यक है। सरकारी नियमन की बात करें, गवर्नमेंट रेगुलेशन की बात करें तो सरकारी नियम लिखित में होते हैं, इन्हें लघु व्यवसाय को इनका अध्ययन करना चाहिए। यदि कोई बात समझ में नहीं आवे तो जो विशेषज्ञ जो एडवाइज़र हैं उनसे सलाह लेकर मशवरा करना चाहिए, उसका निवारण। जो नैतिक संहिता की बात करें, एथिक कोड की बात करें तो व्यवसाय का नैतिक और नीतिशास्त्र में घनिष्ठ संबंध है। इसलिए एक व्यवसायी और उद्यमी व्यवसाय नीतिशास्त्र मूल्यों, प्रतिमानों, आदर्शों और नैतिक विचारों और सिद्धांतों की अपेक्षा करके प्रगति नहीं कर सकता। तो यानी उसे जो नैतिक मूल्य हैं उनको अपनाकर, यानी जो अच्छी किस्म है, क्वालिटी है, आचरण जो उनका व्यवहार है, उनका ध्यान रखकर ही कार्य समाज से कपट नहीं करें। पर्यावरण वातावरण की बात करें तो <clears throat> पर्यावरणीय जो वातावरण है, एनवायरमेंटल जो एनवायरनमेंट है, उसकी बात करें कि व्यवसाय जो पर्यावरण समस्त भौतिक और जीवीय परिस्थितियों का योग है, जो व्यवसाय की जो प्रतिक्षण प्रभावित करता रहता है। अतः लघु व्यवसायी को पर्यावरण संरक्षण संबंधी इन दायित्वों को निर्वाह करता करता रहना चाहिए, ताकि जो संसाधनों की सुरक्षा है, पर्यावरण संकट की जो घटना है, वायु, जल और प्राकृतिक स्थानों को स्वच्छ बनाए रखना, पर्यावरण के प्रति चेतना, शिक्षा, सूचना कार्यक्रम आदि चलाना आवश्यक है। यानी जो महत्वपूर्ण कार्यों के साथ साथ जो डायनेमिक, जो गत्यात्मक जो कार्य हैं, जो समय और परिस्थिति के अनुसार बदलते रहते हैं, तो इनका भी बड़ा महत्वपूर्ण है। तो आज हमने बात की।